नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि पीसीएस का जो है रिवाइज कैलेंडर आ चुका है, यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जो है एक अपना संशोधित कैलेंडर दे दिया है, जिसमें सभी परीक्षाओं की तिथि दे दी गई है। और ये थोड़ा अच्छा भी होता है कि अपना कैलेंडर जारी होने से थोड़ा बच्चों को एक अनुमान हो जाता है, उनको पढ़ाई करने का और उनको अपनी तैयारी करने का जो है एक आधार मिल जाता है, ठीक है, और अच्छे तरीके से तैयारी कर पाते हैं, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो है उसने दो चीज़ों में बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी बरती है। एक तो R O A R O exam को लेकर और वहीं पर पी सी एस एग्ज़ाम की डेट को लेकर। मगर फिर भी देखिए, एक बार वही हुआ है कि जो हमने पहली बार पहले बताया था वही आज भी हुआ है। जो डेट मैंने आपको बताई थी वही डेट हुई है। लगभग दस पाँच दिन का अंतर आ ही जाता है, बीस बाईस दिन का अंतर आ जाता है। परंतु जो बच्चे अलग अलग तरीके से बता रहे थे या जो यूट्यूबर अलग अलग तरीके से बता रहे थे, उनसे ये भी पता चल जाएगा और मेरी वीडियो देख लेंगे, अब उन वीडियो से पता चल जाएगा कि हमारी न्यूज़ जो रहती है कितनी ऑथेंटिक रहती है। आगे की रणनीति बताएंगे क्या है, परंतु उससे पहले देख लेते हैं क्या है कैलेंडर, समझ गए। तो सबसे पहले हम आते हैं इस कैलेंडर पर। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले, देखिए सबसे पहले मैं आपको यही बताना चाहूँगा, एक सेकेंड, ये बताना चाहूँगा मैं सबसे पहले कि कैलेंडर में क्या है, क्या चीज़ ऐसी है जो इम्पोर्टेंट है, समझिए। अगर मैं यहाँ बात करूँ, एक तो बहुत लंबे समय से बच्चे इंतज़ार कर रहे थे एपीएस का, तो अपर निजी सचिव परीक्षा 2023 शॉर्ट हैंड टाइपिंग जो होगी वह 28 जून शुक्रवार से लगभग 25 दिन, ठीक है भाई, आ रही बात समझ में। इसके बाद अगर हम बात करेंगे सहायक नगर नियोजक प्रारंभिक परीक्षा आपकी होगी तीस छः तीस जून को। 21 जुलाई का दिन जो है वो आरक्षित रखा है, इसमें कोई भी तिथि जो है निर्धारित कर सकते हैं। वहीं पर स्टाफ नर्स एलोपैथिक पुरुष महिला मुख्य परीक्षा जो है मतलब अट्ठाईस जुलाई रविवार को होगी, मंगलवार का दिन उन्होंने आरक्षित रखा है। वहीं पर सम्मिलित राज्य कृषि सेवा प्रारंभिक परीक्षा जो है वो 18 अगस्त को। चिकित्सा अधिकारी होम्योपैथिक आवासीय चिकित्सा अधिकारी स्कैनिंग, ठीक है, और आपकी होम्योपैथिक स्कैनिंग की जो है वो रविवार है 25 अगस्त। वहीं पर स्टाफ नर्स आयुर्वेद यानी यूनानी वानानी सारे जो थे उनकी है 8 सितंबर। सहायक नगर नियोजन 15 सितंबर। चिकित्सा यूनानी स्कैनिंग परीक्षा 6 अक्टूबर। प्राविधि शिक्षा उत्तर प्रदेश प्राविधिक शिक्षक अध्या अध्यापन सेवा परीक्षा 2021 के 21 का पेपर देखो अब होगा ये 24 में, यानी कि 20 अक्टूबर। वहीं पर बात करें सम्मिलित अवर प्राथमिक यानी कि पीसीएस आपकी 27 अक्टूबर। मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने अपनी पिछली वीडियो में ये बताया था कि पीसीएस का जो एग्ज़ाम होगा मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, आपको पता चल जाएगा। मैंने बताया था कि पीसीएस का जो एग्ज़ाम होगा, प्रारंभिक परीक्षा, वो 6 अक्टूबर को होगा। मैंने आपको बताया था 6 अक्टूबर 2024 संभावित है। कुछ बच्चे बोल रहे थे जुलाई में होगा, कुछ कह रहे थे अगस्त में होगा, तो ये बताया गया था। मगर डेट जो आई है शासन के अनुसार वो कौन सी आई है, 27 अक्टूबर आई है। ठीक है, तो इसका मतलब ये भी डेट बनाने की चर्चा चल रही थी, बस इतना अंतर यहाँ से हुआ है। मैं 6 अक्टूबर बता था, मैंने कहा था अक्टूबर में हो जाएगी, 6 अक्टूबर आगे आरक्षित डेट कोई सी भी आ सकती है, ये था। वहीं पर मैंने आपको बताया था ro aro का एग्ज़ाम, R O A R O का एग्ज़ाम बताया था आपने, जिन्होंने वीडियो देखी होंगी पता चल जाएगा, वरना तो आप लिंक पर जाकर मतलब चैनल पर जाकर जो है विजिट कर सकते हो उनको भी। आर ओ आर बताया था मैंने दस नवंबर, दस नवंबर 2024 बताया था, मगर शासन के तरफ से जो डेट आई है वो कब आई है, वो आई है बाईस, बाईस दिसंबर। ये अपेक्षा से परे निकला है, किसी को भी इतनी उम्मीद नहीं थी, कोई आशा नहीं थी कि इतनी दूर जाएगा। ठीक है भाई, तो ये है जो मेरे द्वारा बताई गई थी। और आप अब एपीएस में जो था लगभग सेम हुई है बात। एपीएस में मैंने बोल दिया था कि 15 जून के लगभग आपका हो जाएगा। एपीएस का लगभग सेम सा रहा है। मैंने कहा था 15 से 20 जून तक जो है, 15 से 20 जून तक जो है आपकी, 20 जून तक जो है आपकी जो है शॉर्ट हैंड ले ली जाएगी। तो देखिए ये चीज़ बिल्कुल ठीक सी गई है, समझ तब भी इनकी क्या दी है, 28 जून दे दी है इनकी। तो देखिए हम आयोग में जो चर्चा चलती है उन्हीं के बारे में बात कर रहे थे, और इससे आपको पता चल जाएगा कि हमारी न्यूज़ जो है वो कितनी ऑफिशियल और कितनी ऑथेंटिक होती है। अब देखिए यहाँ पर आगे की रणनीति क्या है। मैं सबसे पहले बात बताऊंगा ro aro वाले के लिए, R O A R O वालों के लिए बताना चाह रहा हूँ मैं। ऐसा मान के चलिए कि आज जो है वो 4 जून है, 4 जून है, ठीक है। तो जून पूरा माह, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। तो छः महीने, छः महीने अट्ठारह दिन है, छः माह अट्ठारह दिन है, ठीक है भाई। तो इतना समय तो आपको फॉर्म भर के भी नहीं मिलता, इतना समय तो फॉर्म भर के नहीं मिलता। अगर अभी तक किसी की तैयारी बिल्कुल भी नहीं है, किसी की तैयारी बिल्कुल भी नहीं है, अगर वो चाहे कि बिल्कुल जीरो से लेवल शुरू करने का, तब भी वह ro aro के लिए सफिशिएंट हो सकता है। ro aro की वैकेंसी के लिए अपना प्री एग्जाम निकाल सकता है, मेंस की भी तैयारी कर सकता है इस बीच में। हाँ, परीक्षाएं डिले हुई हैं, थोड़ी दूर पहुंच गई हैं, लेट हो गई हैं, मनोबल टूट चुका है बच्चों का, मगर अब एक टास्क मिल गया है आपको, एक टारगेट मिल गया है कि हमें यहाँ तक तैयारी करनी है, और आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो इसके लिए, ठीक है। अच्छे से कोर्स को रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। करंट अफेयर के लिए बताता हूँ, एक करंट अफेयर के लिए क्रॉनिकल की आती है, क्रॉनिकल की एक बुक आती है करंट अफेयर के लिए, वो वाली आप खरीद लेना, ठीक है। आर्य बात समझ और सारी जो है बुक है आपको सबको पता है, आप अच्छे से पढ़ते हो, घटना चक्र पढ़ लेंगे, ठीक है। अरविंद वालों की बल्लाइना अध्ययन बीस हज़ार वाली आती है, वो पढ़ लेंगे। तो ये बुकें और अच्छी होती हैं। हिंदी के लिए आप परीक्षा वाणी पढ़ लेंगे, परीक्षा वाणी हिंदी अच्छी है, परीक्षा वाणी पढ़ लेंगे। तो ये ro aro के लिए जो है ना बढ़िया हो जाएगा आपका। तो ro aro के लिए बहुत टाइम मिल चुका है। अगर हम बात करें पीसीएस के लिए, तो अभी आपका क्या है कि ये जो डेट आई है पीसीएस की, वो आई है सत्ताईस अक्टूबर। तो आपका सत्ताईस अक्टूबर यानी कि तेईस, तो ऐसा मान के चलिए आपका जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और आपके चार महीने, चार महीने तेईस दिन है। तो चार माह तेईस दिन अभी इसके भी हैं, ठीक है। आज की बात कर रहा हूँ मैं चार तारीख की, ठीक है। किसके लिए? पीसीएस के लिए। तो ये भी आपके लिए बहुत टाइम है। इतना टाइम तो फॉर्म भर के भी नहीं मिलता जितना फॉर्म, जितना जो है री एग्ज़ाम के लिए दे दिया उन्होंने, नए एग्ज़ाम के लिए आपको टाइम दे दिया है। अब यहाँ से अच्छे से रणनीति बना सकते हैं। जितने यूट्यूब वाले हैं जो कोर्स बेचना चाहते हैं वो कोर्स भी बेच लेंगे, अब दोबारा दोबारा कोर्स बेच लेंगे। उन सब के लिए मौज आ गई है, उन सब का मज़ा आ गया है। कोर्स बेच सकते हैं आराम से, फिर पैसा बना सकते हैं, उसी कंटेंट को रिवाइज करा सकते हैं, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है। तो इस तरीके से अब आपको जो भी जानकारी मिली है, मैंने आपको बताया था जो भी मेरी डेट होती है लगभग लगभग रहती है। नवंबर बताया था, चलिए ये मिस हुई ज़्यादा है, इसका तो किसी को अपेक्षा नहीं थी। ये डेट हमारी क्लियर हुई है, ये डेट हमारी क्लियर हुई है, पी ए पी एस की भी हुई है, पी सी एस की भी हुई है, ठीक है। तो ये जो डेट हमने बताई थी, हम इसी वजह से आपको वीडियो बनाते हैं जिससे कि आपको सटीक जानकारी मिल जाए, उसके आसपास जानकारी मिल जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों, अगर कोई और ख़ास जानकारी आती है तो हम आपको जरूर अवगत कराएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकन ऑन कर देंगे, और आप जुड़ना चाहते हैं चैनल के साथ तो बहुत जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी नई जानकारी पर, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।